हे गाइस, मेरा नाम अमित और आप देखें Gyan4all। तो आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे दो फ़ोन को, जो कि एक है Xiaomi का Mi 11 और दूसरा है जो OnePlus 9 Pro। जो Xiaomi Mi 11 mobile है ये तो अभी आ चुका है मार्केट के अंदर, बट ये ग्लोबली लॉन्च हुआ है, अभी इंडिया के अंदर लॉन्च नहीं हुआ है। बट ये जो OnePlus 9 Pro है ये अभी लॉन्च भी नहीं हुआ है और इसके कुछ बहुत कम लीक सामने निकल के आए। फिर भी इस वीडियो के अंदर मैं इन दोनों फ़ोन की कंपेरिजन करूंगा, जिसके अंदर मैं बताऊंगा कि इसके प्राइस क्या है और लॉन्चिंग डेट क्या है और इसके सारे स्पेसिफिकेशन वगैरह बताऊंगा। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सो let's start. तो बात करते हैं सबसे पहले इन दोनों फ़ोन के स्पेसिफिकेशन की। तो अगर हम बात करें Mi 11 के डिस्प्ले की, तो इसके अंदर हमें 6.8 इंच की फुल एच डी एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। वहीं पे अगर हम बात करें OnePlus 9 Pro की, तो उसके भी अंदर हमें 6.8 इंच की full H D quad plus H D display देखने को मिलती है। इन दोनों ही फ़ोन की जो डिस्प्ले है वो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है, यानी कि दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है। यही नहीं, जो Mi 11 मोबाइल है, अगर आप उसको नॉर्मली यूज़ करते हो, जैसे कि नॉर्मल टास्क वगैरह करते हो, तो उसकी जो रिफ्रेश रेट है वो 30 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट तक आ जाएगी। जैसा कि आपने सैमसंग के फ़ोन में भी देखा होगा, उसके अंदर भी 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले दी गई है। बट अगर आप उसको नॉर्मली यूज़ करते हो तो वो 10 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट तक आ जाती है उसकी जो डिस्प्ले होती है, यानी कि जो टच रिस्पॉन्स होता है उसका। तो वैसे ही Mi 11 के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कि इस फ़ोन के अंदर प्रोसेसर कैसा होगा, यानी कि जो दोनों फ़ोन है, चाहे Mi 11 है चाहे OnePlus 9 Pro mobile हो, इन दोनों के अंदर अगर हम बात करें प्रोसेसर की, तो इन दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है। अब बात करें इस फ़ोन के अंदर जीपीयू की, यानी कि ग्राफिक कार्ड की, चाहे वो Mi 11 हो और या फिर OnePlus Pro, इन दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें एड्रीनो 660 ग्राफिक देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इन दोनों फ़ोन के अंदर एंड्रॉइड वर्जन कौन सा मिलेगा, तो जो Mi 11 है उसके अंदर आपको एंड्रॉइड 11 मिलेगा, जो कि MIUI 12.5 पे चलता है, ये Mi 11 जो मोबाइल है। अब वहीं पे बात करें अगर हम OnePlus 9 Pro के मोबाइल के बारे में, तो उसके अंदर आपको एंड्रॉइड 10 वर्जन देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इन दोनों फ़ोन के अंदर कनेक्टिविटी की, तो ये दोनों ही फ़ोन 5G सपोर्ट करते हैं, यानी कि इन दोनों ही फ़ोन के अंदर आपको 5G देखने को मिलेगा, चाहे वो Mi 11 हो या फिर OnePlus 9 Pro mobile हो। अब बात करते हैं इस फ़ोन के अंदर इंटरनल स्टोरेज की और रैम की, तो जो Mi 11 मोबाइल है इसके अंदर आपको 8 से 12 जीबी तक रैम देखने को मिलेगी और इसके अंदर आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलेगा और जो तीनों वेरिएंट है उनके जो प्राइस है वो डिफरेंट डिफरेंट होंगे। और वहीं पे अगर हम बात करें OnePlus 9 Pro की, तो उसके अंदर भी आपको 8 से 12 जीबी तक की रैम देखने को मिल सकती है और उसके भी अंदर आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलेंगे।
बात करें अगर Mi 11 के वेरिएंट की, तो उसके अंदर आपको L P D D R five की रैम देखने को मिलेगी, जो कि अगर आठ जी बी की रैम है तो और बारह जी बी की रैम है तो दोनों ही आपको L P D D R five की रैम देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं Mi 11 के वेरिएंट की, जो कि तीन वेरिएंट है उसके अंदर, तो आठ G B RAM plus एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम और दूसरा जो है आठ G B RAM plus दो सौ छप्पन जी बी रोम, और जो तीसरा वेरिएंट है उसके अंदर आपको बारह जी बी की रैम और दो सौ छप्पन जी बी की रोम देखने को मिलती है। वहीं पे अगर बात करें OnePlus 9 Pro mobile के बारे में, तो उसके भी अंदर आपको आठ जी बी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की रोम और आठ जी बी की रैम और दो सौ छप्पन जी बी की रोम और प्लस लास्ट वाली जो थर्ड उसका वेरिएंट है वो है बारह जी बी की रैम और दो सौ छप्पन जी बी की रोम। और इन दोनों ही फ़ोन के अंदर आप एक्सपेंडेबल नहीं कर सकते, यानी कि आप इसकी मेमोरी को इंक्रीज नहीं कर सकते, अलग से इसमें आप मेमोरी नहीं लगा सकते, जो इसके अंदर दिया हुआ स्टोरेज वही स्टोरेज रहेगा। तो इसके अंदर अगर आप लोग सोच रहे हो कि अगर आप मेमोरी वगैरह लगा के इसकी जो इंटरनल स्टोरेज है उसको एक्सपेंड कर सकते हो, तो वो चीज़ आप नहीं कर सकते हो। अब बात करते हैं इन दोनों फ़ोन के रियर कैमरे के बारे में। तो जो Mi 11 का कैमरा, रियर कैमरा, वो आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसके अंदर जो इसका वाइड एंगल कैमरा है वो 108 मेगापिक्सल का है और जो अल्ट्रा वाइड है वो है 13 मेगापिक्सल का और जो माइक्रो कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का है। अब बात करें वहीं पे अगर हम OnePlus 9 Pro mobile के उस कैमरे की, तो उसके अंदर आपको चार कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि जो प्राइमरी कैमरा वो है चौंसठ मेगापिक्सल का और जो अल्ट्रा वाइड कैमरा वो है 16 मेगापिक्सल का और जो वाइड एंगल कैमरा यानी कि टेलीफोटो लेंस वाला वो आपको 12 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और उसी के अंदर जो डेप्थ फोटो वाला कैमरा है वो आपको 5 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। और इन दोनों ही फ़ोन के बैक कैमरे से यानी कि जो रियर कैमरा है उससे आप 4K तक की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि 30 एफ पी एस और 60 एफ पी एस में भी शूट कर सकते हो। और वहीं जो Mi 11 मोबाइल है उस, उसमें यह भी बताया गया कि आप इससे 8K तक की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, वो भी 24 एफ पी एस और 30 एफ पी एस तक। वहीं पे अगर आप 1080 एफ पी एस पे शूट करते हो तो 480 एफ पी एस तक शूट कर सकते हो Mi 11 मोबाइल से, जो इसका रियर कैमरा है। अब बात करते हैं इन दोनों फोन के फ्रंट कैमरे की, यानी कि जो सेल्फी कैमरा है, तो जो Mi 11 मोबाइल है उसके अंदर आपको 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और वहीं पे अगर हम बात करें OnePlus 9 Pro mobile की, तो उसके अंदर आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। और इन दोनों ही फोन के जो सेल्फी कैमरे हैं वो आपको होल पंच डिस्प्ले के साथ देखने को मिलेगा, जो कि लेफ्ट साइड पे कॉर्नर पे होगा। और इन दोनों ही फोन की जो डिस्प्ले वो साइड से थोड़ी सी कर्व है। अब बात करते हैं इन दोनों फोन के अंदर सिक्योरिटी की, तो इन दोनों ही फोन के अंदर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इन दोनों फोन के अंदर बैटरी और चार्जर की, OnePlus 9 Pro के अंदर और Mi 11 के अंदर। तो जो Mi 11 है उसके अंदर आपको छियालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि 55 वोल्ट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करती है। इसके जो Mi 11 मोबाइल है इसके अंदर आपको वायरलेस चार्जर का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि 50 वोल्ट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है। इसके अंदर आपको रिवर्स चार्जिंग भी देखने को मिलती है, वो जो है आपको 10 वोल्ट की चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलती है उसके अंदर।
अब वहीं पे बात करें इस फोन को चार्ज करने में कितना टाइम लगता है, यानी कि जो Mi 11 मोबाइल है जो कि छियालीस सौ एम एच की बैटरी इसमें पचपन वाट के फास्ट चार्जर के साथ आती है, तो इसको आप 45 मिनट के अंदर 100% चार्ज कर सकते हो। वहीं पे बात करते हैं OnePlus 9 Pro के अंदर बैटरी और चार्जर की, तो इसके भी अंदर हमें पैंतालीस सौ दस एम एच की बैटरी देखने को मिलती है जो कि पैंसठ वाट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। दोनों ही फोन के अंदर आपको USB type C का पोर्ट देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इन दोनों ही फोन के प्राइस की, तो इन दोनों ही फोन की जो प्राइस अभी एक्सपेक्ट की जा रही है, जो इनका बेस वेरिएंट वाला फोन है उसकी जो प्राइस एक्सपेक्ट की जा रही है वो पचपन हज़ार के अराउंड की जा रही है। बट अभी ये कोई फाइनल नहीं है, ये सिर्फ एक लीक्स के मुताबिक पता चला है, जहां से भी मुझे नॉलेज मिली है मैंने आपको बता दिया। बट मुझे नहीं लगता कि ये इस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, इसका हो सकता है प्राइस थोड़ा आगे भी हो सकता है या फिर पीछे भी हो सकता है। वैसे आपको क्या लगता है कि जो कंपनीज को यहाँ इंडिया में लॉन्च करेगी Mi 11 को और OnePlus 9 Pro मोबाइल को, तो क्या प्राइस पॉइंट यहाँ कंपनी रख सकती है इंडिया में? आपका जो भी आंसर हो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अब बात करते हैं दोनों फोन लॉन्च कब तक हो सकते हैं इंडिया के अंदर, तो जो Mi 11 मोबाइल है इसको तो बताया जा रहा है कि ये हो सकता है कि 8 फरवरी को लॉन्च हो जाए। बट ये जो OnePlus 9 Pro मोबाइल है इसको जो बताया जा रहा है अभी जो लीक से पता चला है उसको, उसमें ये बताया गया है कि 1 मार्च से लेके अप्रैल के बीच में ये लॉन्च किया जा सकता है। वैसे अगर मैंने कोई टॉपिक इस वीडियो के अंदर मिस कर दिया हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि जो Mi 11 मोबाइल है इसकी तो पूरी की पूरी स्पेसिफिकेशन मुझे मिल गई थी, बट ये जो OnePlus 9 Pro मोबाइल है इसकी पूरी डिटेल मुझे नहीं मिली। जितनी भी डिटेल मुझे मिली मैंने आपको इस वीडियो के अंदर सारा बता दिया। तो अगर मुझसे कोई भी टॉपिक वगैरह छूट गया हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि मेरी तरफ से दी हुई जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि रोजाना इस चैनल पर आपको ऐसी कमाल की टेक वीडियो देखने को मिलती रहेगी। अगर आपका कोई सवाल है या आपका कोई सुझाव है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and good bye.